बहुत स्वागे ते विच्छा पंजाब अड़े 24-7 ते तोड़ी सारे आथा आज आपा डिसकेशन करने वाले हां किस सब्जेक्ट दे बारे जोग्रिफी दे बारे दो दिन चापा पॉलटी ता रिवाइस कार रही सेगी आज आपा जोग्रिफी दी रिवीजन करांगे अगर तुसी किसी भी कंपेटिटिव एक्जाम दी तियारी कारे हो तो एक क्विक रिवीजन इंपोर्टन टॉपिक्स अफ दी जोग्रिफी दी करना चाने हो तो तो देन दिस लेक्टर इस फो यू PSSB Senior Assistant दे ले भी एक लेक्टर इड़ा है बहुत बहुत इंपोर्टन है आप मैं प्रॉपर्पली ओडिवल औन विजिबल तो आल अफ यू दू लेट मी नो हाँ जलना दसो मैं प्रॉपर्पली ओडिबल हाँ विजिबल हाँ अज दा लेक्टर जड़ा है अपा एक लेक्टर दे विच्छी जोग्रिफी रिवाइस करांगे ठीक है इक कंटे दे वे जिन्ही अपनी जोग्रिफी रिवाइस हुई ओके और थियोरी पॉइंट अफ यू दिन आल में तो नो आज दे लेक्टर दे विच तड़े रिवाइस हो जांगे जड़े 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 जिदा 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 तॉपिक समझ दे जाओ प्लीज थम्स अप कर दे जाना सो दाट में नू पता लगदा जाए कि हां जी भी तॉन्वे टॉपिक जड़ा है क्लिर है ता लेट स्टाट विदा टुडे लेक्टर दिड़ी स्लाइड प्रॉपली था नू आइधिंक कट हो रही है हलकी जी क्योंकि जूमिंग जाधा है थी जस्ट आ सेकंड ऑके नाउ इट्स प्रॉपली विजिबल हना प्रॉपली था नू विजिबल है स्टाट कर देयां आईधा अपना लेक्चर सब्तो पहला इंडिया नू आट ग्लांस चान लिए इंडिया दे बारे थोड़ी इंपोर्टेंट फैक्टर इंफॉर्मेशन जान लो अगर तुसी जोग्रिफी कार रहे हो इंडिया दे विच सब्तो पहला कोशन कही बार बेंगॉल त्रीपूरा और मिजुरा बहुत बार एक्जाम दे विच चार आप्शन जिते होंदे जिदे विच तो नूँ चूज करना होंदे ट्रॉपिक आफ कैंसर कितनो पास नहीं करेगा इस करके काफी इंपोर्टेंट कोशन है बहुत चार एक्जाम से कवर अप होंद एरिया वाइस रश्या पहले लंब बढ़ते है और इंडिया जड़ा है एदा एरिया के नहीं 328,720,7263 स्केर किलोमेटर 2.42 परसंट पूरे वर्ल्ट दा एरिया दे विच यह आंदी है यावी जिवेत उसी कॉंटिनेंट्स तेख देओं कॉंटिनेंट्स टोटल 7 है और इंडिया जड़ा है उस दा पार्ट है एश्या जड़ा कॉंटिनेंट्स ए वर्ल दा लाजस्त कॉंटिनेंट्स भी आयाएन देपॉपूलेशन भी एश्या देविच सब्तोँ जादा है इसी तरीके दिनाल इंडिया दी गाल किती जावें, अंदामान और निकोबार आइलेंड्स टरी हैं, इंडिया दा ही पार्ट आजान देने, इंडिया जड़ा कॉंटिनेंट है, एक इत्थे लोकेटर नौर्थ इस्टन हामिस्पेर दे विच, नौर्थ इस्टन हामिस्पेर मतलब किया अगर तुस्ति ग्लोब दा swear देखोंगे इनु अपपा कैने होने नौर्थ हैंजब नं अपपा कैने हैंसा। पारत आपनी पॉर्डर शेर कारेगा जिवें जिवें से उड्दा अद कौնजड़िज और लेंद काइमिस्ट्री आपन KrTOR को दुछोग को और चाइना दे बाद उस तो बाद चाइना देन पाकिस्तान नेपाल और मयामार भूतान और अफगानिस्तान अफगानिस्तान देनल इंडिया सब तो कट बाउंडरी जड़ी है शेयर कार दा है वो सिरफ 106 किलोमेटर दी है इस लाइट तो नोग ख्लीर हो गया तो थाम्स अप कार दो आगे अगे कंटिन्यू करा ठीक है जल्दी नल कर दसो इस इत क्लियर इस इत क्लियर गैस गैस जल्दी नल शेयर कार लो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ठीक है बच्चा मैं पूरी प्योर पंजाबी अगर दोन दिक्कत आ रही है इननी भी अंग्रेजी नल मैं थोड़ी होर पंजाबी जड़ी है इंक्रीज कार देनी कोई चकर नहीं है चलिए होन आगे कांटिन्यू करिए ओके वेरी इजी ए अपना फर्स चाप्टर रिवाइस हो गया जुन्हों आपके ने इंडिया ने फ्रंटियर्स वाला जड़ा चाप्टर होंदा है उन कई बरी न एक्जाम चो कोशन नहीं भी आन दे है अगर पांगला देश इंडिया अगर चार किन देन लादाः कि एफजान देना बॉर्डर शेर करता है तो टोटल एक्की स्टेट ओधना लाग दे जिनू आपके ने लडाख अगर इंडिया चाइना दिनाल जड़ा है शेयर कर दा है तो टोटल पंच एदा दे जड़े यूनियन टैल्टरी और स्टेट्स लाग दे जिवें कि लदाख, उत्राखन, हिमाचर परदेश, सिक्किम, अरुनाचर परदेश ठीक है चाइना पंच चार एदा दे स्टेट्स है जड़े नाल बॉर्डर लग देने अपने इंडियन स्टेट्स है इक है उत्राखन, हिमाचर परदेश, सिक्किम, अरुनाचर परदेश बट लदाख चड़ी है यूनियन टैल्टरी है जो चाइना देनाल बॉर्डर शेयर कर दी है पहला थी जमू कश्मीर आंदा सीगा बॉर्डर चेंज होनतों बाद लदाख आ गया है बांगलादेश चड़ा है पंच टोटल स्टेट्स है जिदेनाल बॉर्डर शेयर कर दा है लॉंगेस्ट बॉर्डर शेयरिंग हों दी है जिवें कि वेस्ट बेंगॉल, असम, मिघालिय, त्रीपूरा और मिजोरा तब बा अफगानिस्तान एक कर दा है उस्तों बाद भूतान एक एदादी कंट्री है जो सब्तों छोटी कंट्री है जो इंडिया दिनाल बॉर्डर शेयर कर दिये बाकी सारी कंट्री सोन वड़ी देखनों मिलन गया बूतान टोटल चार स्टेट्स दिनाल बॉर्डर शेयर कर दा है जीवें की सिक्किम हो गया, वेस्ट बेंगॉल हो गया, असम हो गया और अनुराचल पदेश हो गया पाकिस्तान भी फाइव स्टेट्स लाग देनल, गुजात, राजिस्तान, पजाब बट दो यूनियन टेरिटरी लाग जान दी है, तिन स्टेट्स हो गया, मतलब दो यूनियन टेरिटरी, जम्मु एन कश्मीर ते एक लदाक उसी तरीके ना, नेपाल पांच स्टेट्स से नाल बौर्ड शेर कार दया है, केड़े-केड़े, उतरपादेश, उतराखंड, बिहार, वेस्ट बेंगौल और सेकिम यह भी बहुत इंपोर्टेंट है, बहुत बार एक्जाम जे विचे रिपीट होंदा है कोशन, तो आनू याद रखना है कि किन्ने स्टेट्स जनाल किस-किस तरीके दिना बौर्ड शेरिंग होंदी है, अगर अपने कोल टाइम होंदा तो मैं तो आनू मैप देवाइस भी लिखा देनदी, बट एन अनू टाइम जड़ा है, अपने कोल बच्या नहीं है, इस करके जल्दीना रिवाइस करो, तो थाम्स अप कर दो कि येस मैम, रिवाइस हो गया, फटा फट रिवाइस करो, येस वरी गुड, तो थाम्स अप कर दो, जल्दीना, सश्शिकाल जी, जो एक बार मैं, जो तो बोल देनी है, एक बार तुसी स्लाइट खुद भी रीट करया करो, so that you can remember, ठीक है, तो उन्हीं याद रह सके, got it, okay, अगी बाद दे हाँ, हून अपा second chapter दे और वधन वाले हाँ, जिसनों अपा कहने है, इंडिया दी फिजियोग्राफिकल डिवीज एदा मतलब कहीं कि पारत नूँ किस तरीके दिनाल, पारत इजिड़ा मैप है, उस नूँ किस तरीके दिनाल डिवाइट कितना जान दै, आपपाँ पंच तरीके दिनाल पारत नूँ देख दिया, इक हुन दे, Great Mountain Wall of North, इक हुन दे, Great Northern Plains, Great 뉴istoire P DOil, Coastal Plains, Great Indian Desert, आइले, आइल हुँद है इंडिया दा एनू अपाद कилась माले प्लेकों और द्लिद मुआ आई कि आ जाँ थे मुझ सबता है हिमाल्याश होग इनु आपा मेजरली तिन डिवीजन दे विच डिवाइड करके समझांगे, जादा डिवीजन आपा नहीं पढ़ पावांगे, इसके लिए तिन डिवीजन ही आपा रिवाइज करांगे, जो मोस्ट अफदा एक्जाम से विच तानू पुछी जान दिये, जी वे तुसी यहते अपा की कहनते हैं ग्रेट हेड करना, जे इसलिवीजन finans युण आपा की कहने हैं? हिमादरी ठीक है तक Great Himalayas हिमादरी के लान दे उस तो बाद आन दे Lesser Himalayas Lesser Himalayas हिमाचल के लान दे और जड़े शिवालिक सुन दे रहनों Outer Himalayas ते foot hills of the Himalayas दे नाम तो जाने जान दा है Is it clear? Is it clear guys? Everyone clear हो गया? Yes बिलकुल Thickness जड़ी हों दि है पंजाद तो लएके 15 km तक हों दि है बिलकुल सही है थिकनेस दा मतलब हों दा है ती मोटाई पंजाद तो लेके ति जाके 15 km तक हो जान दि है ए भी बिलकुल सही गल दसी है ओके आगे बात दिदे आ cutter जिवे अपड एक क्या कि पारत देविश, सब्तो ओल्डेस्ट माउंटेन रेंजिस केडियाने, तता अनु वो याद रखना है, वो है अरावलीज, आगेर एमें कोश्चन आनदा है, ओल्डेस्ट माउंटेन रेंजिस, ता आंसर की दोंगे अरावलीज, और कई बारी तो अनु ए भी पूछ रिता जा नौथन प्लेंज है, यह हिमाल्या, ट्रांस हिमाल्या और पुर्वांचल, इस्टन हिल्स दे विच भी डिवाइड हुन दे, नौथन प्लेंज आ मतलब की दे नौथन माउंटेन प्लेंज है, जो हजे तुसी पिछे डाइग्राम दे विच भी देखे, आ वले बच्चा, यह ना नौँ अपपा होर भी तरीके नल डिवाइड कर दे, एक ता हिमाल्या हुन दे, जड़े एद्धर वाले पहाड हुन दे, यह ना नौँ अपपा की कहने पुर्वांचल हिल्स, या इस्टन हिमाल्या, उत्तरी पहाड, उत्तर दिशा वाली, और एथे जड़े आन द यह, लेन हुन अपपा एक हिमाले अजें, ग्रेटर हिमाल्या जें लेसर हिमाल्या जे है, शिवालिक्स है, एं आदे ऊपर की की कोशनซ बान सब्सकादे, उनादे बारे रर्यांज करा आँगे, जिन भी वर्ल्ड इस अब तो हायसे पीक हों दियाने, जिनने भी मॉंटें अने उतनु ग्रेटर हिमालयस देखनु मिलन गयां जिवे की wanna अजिलए कि मांट एवरिस जड़े ग्रेटर हिमालयस दापाथ हैं कंंचन जंगा जो की सिक्मड विछ पाया जान दय 油 पह पाहार जड़ेग्र हिमालयस दापाथ आ जान दय ताई जिननी भी हाइस्ट पीक आँछ नो मिल दियाने इंडिया देविच, नंदा देवी यह भी किदा पार्ट है Greater Himalias दा पार्थ Hi उसी तरीके नल वल्दी देखो HIGH इस पीकुंद मठ देनां तो भी जानने हा जानना है, कोशन एकजाम सकाते है किसनूteellमा इडिया जानना है, Bill और कई बारी इसनु चाइना दे विच चौम लंगमा दे नाम तो भी जानेया जानदा है, नेपाल दे विच अनु सागर मठ्था दे नाम तो जानदे हैं, अगर एक्जाम चु कोशन आनदा है कि इंडिया दी हाइस पीक दसो केडी है, ता पांसर देनेया केटू, इसनु कई यारी आपपां गौडविन अस्चन दिनाम तो भी जानते हैं, और अगर कोशन आनदा है, इंडिया दी सेकिंड हाइस पीक दसो केडी है केंचन जंगा, यह कित्थे आजानदी है, इसनु सिक्केम वली साइड और अगर कोशन आनदे है, थर्ड हाइस पीक अ केडी है, नं इग्जाक्टली नेक्स अपने को लानदा है, आगे देखो, हुन कई बरी की हुनदा है विचा, जड़े पासेज हुनदेने, पासेज दा मतलब हुनदा है, जड़े माउंटेन्स देविच जड़े रस्ते हुनदेने, उन्हों दे उपर कोशन बहुत चारी पुछे जानदेने, ता जी में थंग ला पास किते है, निती पास किते है, लिपू लेक पास किते है, एक इते आजानदे, उत्रा खंड देविच और अगर कोशन बहुत चारी पास किते है, बाराल अच्छा ला पास किते है, शिपकी ला पास किते है, ओ हिमाचर परदेश देविच और अगर कोशन आनदा कि ग्रेटर हिमाल्यास देविच किते जड़े जम्मु कश्मीर वाली साइड पास से जानदे हो केड़े बुर्जीला पास, जोजीला पास, जम्मु कश्मीर, बाराल अच्छा, शिपकीला पास, हिमाचर परदेश, ठंगला, नितिला, लिपु पास, उत्राखंड और इसी तर पास से तानू याद होने चाहिए एक्जाम से बार बार रिपीट हों दे, एक बार आनू जल्दी नाल देखो, बाकी ये चीज ता तानू मैं आलड़ी पिछले स्लाइड चे दास सी चुकी है, वेरी गुड, जल्दी नाल रिवाइस करो, हाँ जई, स्पीड आप, Is it clear? Is it clear? हो गया सारे नू clear, समझ आ गया? नतुला पास, लेपला पास, सिक्केम, ठंगला पास, निती पास, लिपुलेक पास, उत्राखन, बाराल अच्छा ला पास, शिपकिला पास, हिमाचर परदेश, बुर्जी ला पास, जोजी ला पास, जम्मू, कश्मीर, और ग्रे बाते हां, हुन अपने कुल आंदे है बेचा शिवालिक्स, शिवालिक्स ती अगर आपा गल करिये, शिवालिक्स टड़ी हों दे है, जड़ा एरिया हुं दे, उत्थे दून्स मिल दे, जीमें, देहरा दून, इस अलसो दा पास, शिवालिक रेंजेस, उन एधी बारे तो पता होना चाहिए दें, शिवालिक्स टेढ थे 24 किलोमेटर तक फैले हुने, तोड़े स्टार्ट हुने और एंड तोड़े इस्टन हिमालय वली साइड होने किन्ने 24 किलोमेटर, ठीक है उसी तरिके देनाल अगर तुसी देखोंगे, जिवें शिवालिक्स वाली साइड, तो शिवालिक्स वाली साइड यह कहनदा है, कि जिवें अगर अपा इस रेंज नो देखें, डाइग्राम तो नो दिखा देनी तहां समझाएगा, अगर तुसी एत्थो स्टार्ट होने हो तो अथी तक पूरा जाने हो किनना है यह 2400 km है और यहीं विठ्ठ किननी हों दिये है एथी हिमालयास वाली साइट जड़ी 50 km हों दिये पर जिद्धा ही अरुआचल प्रदेश वाली साइट जाने हो यह 15 km हो जान दिये ठीके बस इनना ही पॉइंट जादा यादक ने इस तो जादा इनने कोई ख ज़िए उपर greater हिमालियाज होंदे, नीचे की उन्दे शिवालिक्स होंदा और यह दे विच की उन्दे lesser हिमालियाज होंदे, ते दे विच आजान दे उत्राखंड दे विच मसूरी रेंजिस जड़ियाँ होंदियाने, ओ lesser हिमालियाज दा पाठ है, एक कोश्ण एक्जाम चा जिवे अगर तुसी देखोंगे, कोश्ण एक्जाम चान दे, पीर पंजल रेंजिस किते हैं, और किस हिमालियाज दा पाठ है, तो तो आनू याद अखना है, ए लेसर हिमालियाज दा पाठ है, पीर पंजल रेंजिस होंदियां किते ने, जम्मू कश्मीर वाली साइड, उस पाड़ी एरिया नू अपपा कहने हा, रेंजिस, इसी तरीके नल मसूरी रेंज, नाग तिबबा रेंज, ए तड़ी उत्राखंड वली साड़ा हैं दी, महा भारत लेक, ए भी लेसर हिमालियाज दा पाठ है, एक इत्यार ने, नेपाल वरी साइड, तो आनू याद रखना ह ने, एक इक इधा स्टेट याँ यायू उनियन टैरिटरी केड़ी है, जिमें पीर पंजल रेंजिस, जम्मु कश्मिर चाह एक यह आद अधग ने, दूजर तन सु चैह नू वरी स्लाइड शो जल्दी देनाल, बहुत भी इंपर्टेंट, आन्जी क्लियर होया? हाँ जी इस इट क्लिया थाम्स अप कर दो जी क्लियर हो गया थाम्स अप कर दो जी क्लियर हो गया ठीक है जी चलिए अगे तो हाजे सिरफ देखो 20 मिनट्स होई है तो अपा हिमाल्यास भी रिवाइस कर ले तो कोई डिफिकल्ट नहीं होंदा अगर आपा to the point जड़ा है पढ़ देया ना to the point कर देया आजो देखो पीर पंजल रेंजिस दे बारे बहुत सारे questions एक्जाम चे बन दे ने पीर पंजल रेंजिस दे बारे भी ठोडा तो अनो दसना चाहूंगी नहीं आपका कहने मनी-महेश-कैलाश-कैलाश-कैलाबाग कर दो यह क्यों दो मजतलां सब्सक्दगार poisoned pit परी प्सक्राइल यहां जिए की पहां तो यहां पढ़रिख नचिध लानौं लिएस पहां एलदो निमजेश-कैलाश-कैलाश-कैलाश-कै muut ठीके चलो आओ आगे वाद दिया उस्तो बाद मैं थोड़ा जा इसनू इलाबुरेट वेन आल देखो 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 आ देखो आप पीरपंजल रेंजिस है आरे धोलाधार रेंजिस एथे आंदी है हिमाचर पदेश अरी साइड ठीके और उस्तो बाद उपर देखोंगे आ आ देखो एनू कहने कारोकरम रेंजिस ठीके एक कारोकरम रेंजिस है तो आनों याद होएगा आप शिपकिला पास कितना सिगा आ देखो आ रहा शिपकिला पास अच्छा एग्जामीनर एक कोशन पुश्दा है कि अगर सपोस मेनू केलाश रेंज देविच जाना है ठीके आवली केलाश रेंच जाना है अपा कित्थो जा मांगे अपा शिपकिला पास तो जानने है ठीके जो कनेक्ट करदा है तिबेत नू इंडिया देनाल एक कोशन इग्जाम देविच आ जानना है उसी तरीके देनाल जसकर रेंजिस आ देखो लदाख वली साइड हुन दिया जसकर रेंजिस किते हैं लदाख वली साइड जो इंडस रीवर एथो मांसरोवर लेक तो ओरीजनेट कार दिये तो जसकर रेंजिस दे थ्रू ही पारत देवी चैन्टर करती है ओके चलो आओ अगे बाद दिया उस्तो बाद हाइस पीक आपा उल्रड़ी कार चुके हैं ठीक है उत्राखंड वली साइड ओके हाइस पीक आपा कार चुके हैं पर्दर मोर के रियों दिया चौथे नंबर त्यांदी है कामेत हाइस मांटे और उस्तो बाद अंदा सल्तोरा कंगरी फिफ्थ अग्ये वाले तो उन्हों याद करें दिया लोड नहीं है क्योंकि पुल्वी जाओ कोई चक्कर ने चली अग्गे अग्ये है ओके हुन कोच कोश्टन का लेनिया जो एक्जाम देविच सब तो जादा रपीटेड हुन देने आओ अरे रिबारे जानिये कि वाइविच नेम दा माउंटेन ठीक है एवरेस्ट इस नोन इन नेपाल नेपाल दे अगरज ङपाल अनपा की कहने ही विस्टेने बनी हाल पास एवरेज हाइध जधी उनधी ग्रेटर हिमालिया जी किस हाइट ती हिमाल गो शन्देने मतला पहारी पहारी हुन थेने ग्रेटर हिमाल ज़जी तेक डा नीचीर सतित क्यरी नेगन जो की तोड़ी कश्मीर वाली हाइस्ट पीक है, माउंट एवरेस्ट नो अपा इंडिया दा पार्ट क्यों नहीं मनेया क्योंकि माउंट एवरेस्ट नेपाल से भी चाह जान देने अगर अपा देखें, अपार्ट नक्षा है और इस वली साइड जड़े हिमाल्याज आंदे इन्हों अपा की कहने है इन्हों अपा की कवांगे पुर्वांचल हिमाल्याज पुर्वांचल हिल्स नाम तो जान दिया यह लानू कई बरी अपा इस्टन हिमाल्याज कहने है ठीके यह याद दख लेना exam point of view देना काफी important है उसतो बात एना clear हो गया सारे नूँ आजी is it clear guys is it clear एथे तक सारे नू clear है आजी एदधा नहीं लाग रहा कि यार थोड़ा fast हो रहा है ठीक है इनी speed मैंनों लग देख कि okay है इनी speed कि थोड़ी slow करा तुसी बात देविचो जड़ी slow जी में कई वरी अंतर recording जी बहुत fast लगे एक बार हो recording watch कर लियो ठीक है इस वीडियो ते बाद जी जादा fast लगे था क्योंकि मैंनों जादा तो जादा content करवान है इस करके मैं थोड़ा fast अल रही है ओके thumbs up कर दो फटफट थाम्स अप कर दो आ लास्ट वाला कह रहे हूं अच्छा दिस वाला केंदे केड़ी रीवर जड़ी है सेपरेट कर दिये western हिमाल्या नू नेपाल हिमाल्या तो ये भी कोशन आंदा है western हिमाल्या नू नेपाल हिमाल्या तो केड़ी रीवर जड़ी है डिवाइड कर दिये, उसनों अपा गयने काली रीवर, ये भी कोशन बहुत बार रिपीटिड होया होया है, ठीके, ओके, चलो, आगे बार दिया, उसतो बात, हुन अपा गल करन वाले इस्टन एंड वेस्टन घाट्स दे बारे, तो अड़ी सामने पारत दी तट्टिय रेखा है, तट्टिय रेखा दा मतलब की हुन दा है, इस चीज नों अपा कहने है, कोस्टल रेंज, आवली जड़ी एरिया हुन दा है, ये नों अपा की कहने है, कोस्टल रेंज, ठीके, उन कोशन एक्जाम चाहिए, ए किनी हुन दी है, 7517 किलोमेटर, पूरा अप्रॉक्सिमेट लेलेनेया, पॉइंट ची की लेला, इनने किलोमेटर ए तट्टिय रेखा जड़ी है, हुन दी है, हुन एदे विच टोटल किनने स्टेट्स लाग दे, पहली का लेस उनों, एवले जड़ा एरिया हुन दा है, इस नों अपा कहनेया, वेस्टन खार्स, और एद्दर वाला इस्टन खार्स, और एद्दर वाला एरिया, इननों अपा कहनेया, इस्टन खार्स, उस्तो बाद, हुन एत्ते ना, कई बारी एक्जाम चो बहुत बार, तो आनों कोशन्स देखा नों मिलनगे, जिदे विच तो आनों ए पुछया जाएगा, कि माला बार कोस्ट किती है, य उडिस्सा दी तट्टे रेखा नूं अपा कहनेया, उत्कल प्लेन, उडिस्सा दी तट्टे रेखा, कोस्टल प्लेन नूं अपा कहने, कोस्टल एरिया नूं उत्कल प्लेन, उसे तरीके नाल, हाफ ओफ दा आंध्रा परदेश, और तामिल अडू नूं अगर तो सी मिला द करनातका एंधा केरला एरिया की वेगा यह कोंकरिया माकवार कोस्त सब्सक्राइब सा महारास्ट्रा गोठा करनातका डिरेक्री सब्सक्राइब गुजरात डिर्य में मकुतरओं डिरे होंदे उचन्य इसलिछ की मोंधल साइड, ठीक है? Is it clear? समझ आ गया? उसी तरीक्ये दिनाल, तुसी अगर स्टेट्स देखोंगे वेस्टर्ण घाट्सवली साइड केड़े केड़े, गुजरात, ठीक है? सेकिंड, महाराष्ट्रा, थर्ड गोवा, फोर्थ कर्नाटका, फिफ्थ केरला, इसी तरीकिना लिस्टर्ण घाट्सवली साइड स्टेट्स एकों, तामिलाडू, पुढ्डू चैरी, आंध्यापादेश, उरिसा, एंड़ वेस्ट बेंगॉल, और सब तो वड़ी तट्टे रेखा, मतलब सब तो लेंथी कोस्टल जड़ी रेखा है, किस दी है, ओ है गुजराती, ठीक है, लॉंगेस्ट कोस्टलाइन जड़ी है, गुजराती, अगर एक्जाम जो कोश्टन आन्दा है, कि लॉंगेस्ट कोस्टलाइन जड़ी है, ओ किस दी है, ओ है गुजराती, ओ है गुजराती, इस इट क्लियर, इस इट क्लियर? हाँ जाई इस इट क्लियर चलिये? ओके उन इस तो बाद आपने को लांदेने लेक्स, लेक्स हार अल्सो वेरी वेरी इंपोर्टेक्ट, एक्जाम सो बहुत बाल लेक्स तानों पुछे जानदे हैं तो आपने लेक्स जड़े हैं, रिवाइस करनवाले हैं कुछ इंपोर्टेंट लेक्स ही रिवाइस करवाऊंगी जो एक्जाम पॉइंट आव यूदिनाल इंपोर्टेंट है अगर एक्जामीनर पुछता है कि एरिया वाइस सस्तम कोटा लेक उसी तरीके नल चिलिका लेक उडिस्सा देविच पाया जान्द है इसनों अपका ब्रैकिश वाटर लेक भी कहने है या कई बारी अपकानू लागून लेक दे नाम तो भी जानते है शीवाजी सागर लेक महाराष्ट्रा देविच उन्द है थर्ड बड़ा अन्द लेक ए एरिया वाईस इंδरा सागर लेक मध्यर्पर्देश वाली साइड और इवलली इंदरा सागर डाम भी बनेया हुए है जो कि नर्मदार रीवर द्युत्त्य बनेया हुए है ना पंगॉंग लेक य आंद है लदाग ते विच लदाग ते विक ए खोर लेक आं सखागर लेक तेलंगाना वाले साई, लोकतक लेक छो पानी दे विच फ्लो मनिमे का अंडगा मनीपूर बुल्लर लेक ओंट है व्ली हां तरह भी से आला है अपने इंडिया दे Frontiers रिवाइस होगे, Himalayas रिवाइस होगे, Eastern Cards and Western Cards रिवाइस होगे, अपने जड़े हैं, Lakes रिवाइस हो रहे हैं हाँ जी, PDF मिल जाएगी, in my Telegram channel मिलेगी, गाइस हाँ, Renew का लेक, HB, अच्छा, जीवें चंडिकर वाली साइट भी लेक हों दे रहे हैं, अपने लेक बहुत चारे हैं, बस मैं इंपोर्टेंट ही करवा रहे हैं ठीक है, उन पूल गया थोड़ा जा, कोई गाल ने, होगे रिवाइस, जल्दी ना रिवाइस करो, very good मैं सिर्फ पेपर पॉइंटर व्यू देना, इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट रिवाइस करवा रहे हैं, एक कंटे दे विच होल जोग्रफी करने, इस लिटल बिट डिफिकल्ट, बट फेर भी आपा कार रहे हैं, ठीक है कोलेरू लेक एता चलो हो गया, सामभर लेक भी होंदा है बच्चा, राजिस्थान वली साइड, इंडिया दा लार्जस्ट इनलेंड सॉल्ट लेक है अगर एक्जाम चो कोशन आनदा है, कि पारत दा, इंडिया दा, सब्तो वर्ड़ा लार्जस्ट इनलेंड सॉल्ट लेक केड़ा है, तो सामभर लेक है, राजिस्थान वली साइड, उस तो बाद पुशकर लेक भी आनदा है, राजिस्थान वली साइड, लोनार लेक अगर तो पहला दा है, नौर्थ इस्थ इंडिया देविच सब्तो वर्ड़ा फ्रेश वर्टर लेक केड़ा है, या उनली फ्लोटिंग लेक केड़ा है, तो लोग तक लेक आएगा, पुलिकत लेक ता आप अलड़ी कर चुके है, हाँ, ठीके, सस्तम कोटा लेक भी अपा का लिया, ये ता अपने हो गए, जिनने भी लेक से ये, उन एग्जामीनर बक्षदा नहीं है, एग्जामीनर कईवारी, डाम्स तो भी कोशन पुछलन देए, तो हमें कुछ लिस्ट डाम्स दीभी बनाके लेके आई हैं, जो तो आनू याद रखनी है, सब तो पहला डाम आन करिए स्टार्ट, डाम स्टार्ट करिए, जल्दी ना क्लास शेयर कर दो यार, बच्चे इनने थोड़े हैं, कि इनने अच्छा रिवीजन करवा रही हैं, फेर भी हाना, तो आनू नहीं लगदा, ये 9 साफी है मेरे नल, है, पूरे यूटूब देवे चिक कंटेज, कोई ज परिवाइज नहीं करवा सकता, हाना, लागनी देवे 9 साफी है मेरे नल, चालो, सर्दार सरोवर डाम नर्मदा रिवर देऊते हैं, गुजरात मध्य परदेश देऊते, नर्मदा रिवर दा जड़ा ओरिजनेशन है, मध्य परदेश ची हुंदा है, अमर कंटक खिल देखो उस्तों बाद जड़ा डाम है, सिरी सलम डाम, कुर्नोल डिस्टिक्ट आंध्रापदेश देविच आ जान्दा है, और सेकिंड लाज़ेस्ट कपैस्टी है, एदी हाइड्रो इलेक्टिर दी, और ये भी याद रखने है, किस टिस्ट किते आन्दा है, आंध्रापदेश दे उन्ता अड़ेली कोशन है, सिरी सलम डाम, एक किस रिवर डियोते है, कृष्णा रिवर डियोते है, ये कावेरी रिवर डियोते है, एक रिवर जड़ी है, तुस्ती चूज करनी है, ठीके, आगे बाद देहाँ, उस्तों बाद आंदर रंजीत सागर डाम, जुसनों कई बा बनेऎ ए किरिवर डियोते है, बिलकुल सही है, कि जड़ा सिरी सलम डाम है, एक किस रिवर दे बनेट है? ॐखे, करिष्णा, कोतेश्वर डाम जड़ा है, भागी रती रिवर डियोते बने आ होया है, भागी रती रिवर, बहुत इंपॉर्टेंट कोशन आता है, कि भाग जड़ी रथी जड़ी रिवर है इस दा उरीजनेशन कितों हुंदा है इस दा उरीजनेशन हुंदा है गंगोतरी ग्लेशर तों केडी ग्लेशर तों गंगोतरी ग्लेशर तों और भागी रथी रिवर गंगोतरी ग्लेशर तों और भागी रथी रिवर गंगोतरी ग्लेशर त 100 केड़ा है बहुत दाला केड़ा और दाला का देड़ा ए, तहरी में भी यादरक ना भी जा हो गी पर घृंचल सो हें के आनि के ऑगी जार्थ-चा गेंच लाए! त पोथ कर दाली यह है! त बहुत कर दाला की जया है! इंपोर्टन नहीं है, अगे बाद देहां, बगली हार डैम कि दियुत्ते बनेया होया है, बगली हार डैम, बगली हार डैम जड़ा है, चेनाब रीवर दियुत्ते बनेया है, किस रीवर दियुत्ते, चेनाब रीवर दियुत्ते, उस्तो बाद आंदा है, नागा अरजुन सा सागर डैम किस रीवर देटे बनिया होया है यादखना है क्रिष्णा रीवर देटे रावी रीवर, कोतेश्वर डाम जो कि भागी रती रीवर दे उत्ते बनेया होया है, तहरी डाम भी भागी रती रीवर दे उत्ते बनेया होया है, कांधी सागर डाम जो कि चंबल रीवर दे उत्ते बनेया होया है, ओमकेश्वर डाम नर्मदा रीवर दे उत्ते बनेया होया ह सलल डाम के दिचतक बनिया होuite हुए, चनाब रिवर të हे, को maior आश्चार धिविर रीकी निव और कोईना रीवर्ते ही ही बनिया हुए हुए, तो बाद रिहंद डाम, जिसनों अपा गोविध बलब भंत सागर डाम भी कहने हां, ये कि सक रीवर्ते बनिया हुए? एक अर्टि इंडिया दा लाज़ेस्ट आर्टिफिशल लेक, अगर एक्जाम चो कोशन पुछा जावे, इंडिया दा मैनमेड आर्टिफिशल लेक केडा है, तो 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 नहीं याद अखना है, वो है गोविंद बलब पंथ सागर लेक, ठीक है, उत्तरपरदेश वाली साइड रेंद है, और यह किस रीवर्धे बनेया है, रीहंद रीवर्धे ही बनेया हुए है, गोविंद बलब पंथ सागर लेक, ठीक है, इस एक क्लियर, उकई लेकोई लेकोएस्ट, इस फैक्चल कोशुन, रेक्षल कोशन है, एक वरेन जरूर रिवाइस कालेना, जेडे इंपोर्टन लेको सागर डैम मध्य पर्देश्टे विच है तो मध्य पर्देश्टे विच किस रीवर्दा उरीजनेशन होंदा है नर्मदा रीवर्दा ता इंद्रा सागर डैम के दे है नर्मदा रीवर्दे उत्ते है उकई डैम भी ये जम्मु कश्मीर वाली साइड है यह उरी डैम क्या दे किस रीवर्दे है, भागी रथी रीवर्दे उत्ते, भागडा नंगल, भागडा यंदा नंगल डाम, दोनों डाम्स जड़े हैं किदे बने होई है, सतलूज रीवर्दे उत्ते, सतलूज रीवर्दा ओरीजनेशन किते होंदा है, तिबत दे विच्ची होंदा है, रक्सक ले वाली साइड है, कई वर येदा स्टेट जड़ा है, पुछ्च्छा जांद है, तो याद एकना एदुकी डै म किते है, केरला वाली साइड आएगा, और ये जड़ा डै म हैं, किस रीवर्ते बने आ हुए है, एदुकी पेरिया रीवर्ते, उस तो बाद लखवार डै म आ अंगारी वर्दी सब्तो वड़ी ट्रिब्यूटरी आ जान दी है और यमुनादी सब्तो वड़ी ट्रिब्यूटरी के रही है उन्हों कहने टन्स उन्हों कहने टन्स टन्स जड़ी है यमुनादी सब्तो वड़ी ट्रिब्यूटरी जड़ी है साहा यक नदी जिसनों अपागे कि उससे बादे आंता है मैतूर डैम लाजंट डाम इंडिया और लाजंट डाम इंता Mis Allah कि यह वदियोक्त है हुग पर के यह तु पर कामयरी रीवर्द्धे उत्ते फ्लोग को में सहत deception का वेअरे रीवर्दे उत्ते अब उस्तो बाद हिराकुन डाम आन्दे वेरी वेरी इंपोर्टन्ट ये भी एक्जाम चुकोशन आन्दे महानदी रीवर्दे उत्ते ठीक है? हिराकुन डाम महानदी रीवर्दे उत्ते और इकानदे जवाहार सागर डाम ये भी कितने बने चंबल वैली ते, चंबल रीवर ते, ठीक है, राना प्रताफ सागर डैम, ये भी बहुत important है, राना प्रताफ सागर डैम भी चंबल रीवर ते बने आ होया है, और ये राजिस्तान वली साइट जड़ा है, आज आनता है, टोटल में तो आनू 23 डैम्स करवा के ठक गे, हाँ जी, काफी टोपिक रिवाइस हो गया है, करामा गे, एक मिनट मैं दो मिनट चुप हो जा, 40 मिनट्स हो गे, लगातार बोल रही है, ओके, जी, थाम्स अप कर दो, समझ आ गया है सारे नू, जिनानू थोड़ी बहुत जोग्रिफी आन्दी होईगी ना, उनन समझ आ गया होएगा कि मैडम किस प्रस्पेक्टिव दिनाल करवा रहे है, एस सारे एक्जाम पॉइंट और व्यू दिनाल काफी जादा बचा इंपोर्टेंट है, ठीक है, काफी जादा इंपोर्टेंट है, नेशनल पार्क्स तोनू मैं लास्ते विच करवानिया, हजे मैं अधिशन के इंपोर्टेंट रेवलुशन तो डिलेटिट ग्रीन रेवलुशन दे बारे कोशन एक्जाम दे विच बांजनदे है, ग्रीन रेवलुशन दे नाइंटीन सिक्स्टी स्टार्ट होया सेगा और अगर दे बारे गल करेएवई ते राइस दी प्रोडॉक्शन देविच फादर कॉनसी नॉर्मन बॉर लग सेगे सारे रेवलुशन्स दे वैसे फादर याद रखना एने इंपोर्टेंट नहीं है कुछी रेवलुशन्स होंदे जिना दे फादर याद रखने बाकी तोनु यह पताओना चेद है कि यह वाला जिड़ा रेवलुशन है किस दे नाल डिलेटिड आ जानता है उसी दे रिक्के नाल रेड रेवलुशन जिड़ा है मीट ते टमेटो दी प्रोडक्शन नू इंक्रीज करन दी लेके आया गया मीट ते टमेटो रेड कलर टमेटो दा हुँद है उस तो यह देखला मीट ते टमेटो दी प्रोडक्शन नू इंक्रीज करन दे ली येलो रेवलुशन जिड़ा है फिलिपाइन्स दे विच 1986 दे विच आ गया सी गा येलो हुँद है, येलो कलर किस दा हुँद है? עॉइल का हुँद है ठीके? तो आॉइल सीड़् ती प्रोडक्शन नू इंक्रीज करन दे ले येलो रेवलुशन जिड़ा है लेके आया गया एवर्ग्रीन रेवलुशन दा मतलब की है Evergreen जड़ी Terms हीगी ए स्वामी, MS स्वामी नंथन नहीं कौइंड केती सी, उना नहीं स्टार्ट केती सी इंडिया देविच Environment देविच मतलग Greenery लेके आंदेली Forest दा आंदेली जड़ा है Evergreen Revolution जड़ा है लेके आया गया उस्तोबाद आया Black Revolution Black Revolution जड़ा है Petrol दी production नो इंकरीज करन देली लेके आया गया और इस्ताबलिश किता गया सी 1999 देविच Brown Revolution जड़ा है Leather या जो तड़े Coco production हुन दिये Leather दिनाल ग्रेटे यादखना कि Brown Revolution लेके आया गया Golden Fiber Revolution जदो Fiber लग जणद है Fiber दा मतलब Jute ठीके ता Golden Fiber Revolution कि देना अलेटेट सीगा ओ Jute देना रिलेटेट सीगा Golden Revolution आगे ता Fruits थे हानी ठीके Fruits थे हानी अगर Golden पुछे जानद है Golden Revolution ता Fruits थे हानी अगर एमें पुछे जानद है Golden Fiber Revolution ता अपना आजणद है Jute उसी तरीके ना राउंड रेवलूशन पटेटो दी प्रोड़क्शन देली आलू दी प्रोड़क्शन देली इंक्रीज करन देली लेके आया गया Silver Fiber Fiber लग जग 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 अगर कलना Silver होवे Silver Revolution ता Egg Production ठीक है Cotton देवास्ते Cotton देली सानू जड़ी है Black Midty Regur Kalी Midty दी अज़रूरत हुन दी है ता एदी Cotton दी प्रोड़क्शन करन वाला सब तो वड़ा स्टेट के रासी गा उसी गा गुजरात ठीक है उह है गुजरात इस तरी के नाल White Revolution आया जिन्नों Operation Flood दा नाम भी दिद्दा गया और एदी Milk दी प्रोड़क्शन नो Increase करन देली लेके आया गया Pink Revolution जड़ी है तोड़ी दवाईयां हो गया या तुसी कहलो जड़ी Pink Onion हों देया उना देवास्ती या प्राउन दी प्रोड़क्शन मीट दे रिलेटेड आयां दे ओधी प्रोड़क्शन दे वास्ते लेके आया गया ये सारे इंपॉटेंट रेवलुशन सीगे जो एक्जाम पॉइंट और व्यू दिनाल कई बारी आस्क हो जान दे इना दे में येर या फादर नेम नहीं दसे है बट आई रिक्वेस्ट यौल गूगल दा इस्तमाल करो फटा-फट फादर नेम तो येर एक बार जुरूर देख लेना ठीक है क्योंकि एना अपने को टाइम नहीं है कि अपने रिवलुशन से जाधा टाइम इन्वेस्ट कर सके उससे बाद आ जाओ आपा कुछ चाप्टर्स जड़े है होर रिवाइस करने है जी में की स्वाइल वाला चाप्टर ठीक है वान अब दो मोस्ट इंपोर्टन चाप्टर है स्वाइल वाला करवादांगी बचा डोंट वारी अबाउट दाइट हिस्ट्री एकॉनमिक्स एभी सोच दिया कि किस तरीके ना रिवाइस करवा सका ठीक है करिए हुन एक मिनट दो मिनों मैं थोड़ा जाद जूमिंग कालना सो दाइट तनू दिकत ना होबे हाँ नेक्स अपना जड़ा चाप्टर है जो अपना जोगरीफी दे विच रिवाइस करना है वह स्वाइल वाला चाप्टर मिट्टी वाला चाप्टर बहुत इंपोर्टेंट है एक्जाम चाफी सारे कोश्चन्स जड़े है आज आन्दे है ता इसनों अपा रिवाइस करांगे तोड़े सामने इंडियन माप देखो ड्रॉ किता गया है और इस दे अकॉर्डिंगली अगर अपा देखे पारत देविश टोटल आठ परकार्दी मिट्टी जड़ी है पाई जान दी है जड़ा ग्रीन कलर मिल रहे है इसनों अपा की कहने है अधियो तो आनू पिंकिश कलर देखा नो मिल रहाएगा एनू आपा कहने लेटराइट स्वाइल यह साथी स्वाइल्स है पारदी मिटियां पारदी जड़ी टोपोग्राफी है मतलब एरिया हर जगा अलग अलग मौसम है हर जगा जगा जड़ा है हर जगा जड़ी है तुसी कहलो अलग लग कंडिशन है उदे करके स्वाइल्स जड़ी आने डिफ्रेंट तरीके देनाल हर एरिया देविच अलग लग तरीके दी पारद देविच पाई जान दियाने एक बार इस मैं आपनू देखलो सो दाट मैं अग्गे जड़ा है तो आनों स्वाइल्से बारे दस सका जलदी नाल देखो बचा डन डन आजओ उन सबतो पहला था अपना एलू वली स्वाइल्स देबारे जड़ा है जानांगे जो जो चीजा तो अनू पता होनिया चाहिए दियाने जिसनों आपना जलाओफ मिटी भी कहने आप अगर कोशन एमें आवे पारत दिविट सबतो जादा केड़ा केड़ी एदाधी स्वाइल है जो एरिया कवर अप कर दी है तो आनों याद एकना एलू वली स्वाइल है 40 परसंट आफ दा लैंड जड़ा है कवर अप कर दी है यह तो आनों नू नू नौर्थन प्लेंज वा इस्टन कोस्टल प्लें आलसो इस्टन एरिया वली साइड भी तो आनों देखानों मिलेगी जड़ी एलू विली स्वाइल है सब तो उपजाओ स्वाइल हुन दिए यह हूमेस और्गैनिक मेटर सब पाया जान दे बट इस स्वाइल देविच किसी भी स्वाइल देविच न स्वाइल दे ब्लैक स्वाइल जड़ी है महाराष्ट्रा वाला एरिया या जिसनों डेकन प्लेट्ट्यू भी आपका कहने है जिद्धा में तो नुम आप देविच दिखाया सी गा ओथे पाई जान दिया है कॉटन दी कल्टीवेशन दे वास्ते बहुत इंपॉर्टेंट ह क्यों हुन दिया एक्जाम चे कोशन आंदे तानु या दखना है क्योंकि एदे विच आरन ऑक्साइट्स जड़ी है जादा पाई जान दे इस करके लाल कलर दी हुन दिया है रेट एंड येलो स्वाइल अप एना दोना नू कठे लेग दे या एद्धा क्यों क्योंकि लाल म मिट्टी आएगी हो येलो कलर दी होएगी तो जड़ी लाल मिट्टी हुन दिया ए तो आनू जादा तर छोटा नागपूर प्लेट्ट्यू जो कि जार्खन वली साइड आयन दा है उडिसा इस्टन चत्तिसगर ते लंगाना नीलगिरी हिल्स नीलगिरी हिल्स वेस्टन घा देखलो एक बार आखे आलू वली स्वा नीलओ ये ट स्वाइल ने आलू वली स्वाइल है बच्टा आ ओके नेच्सका अपनी को लान दा है बच्टा लेटरएट्स वाइल अ अगर एक्जाम चो कोशिण आवे कि सब तो केडी पुर क्वालीटी वाइल है थीके ता लेटरो यहाइड स्वाइल आदा झाली मेर्चिंअ आ कि यहाइड सेसे घिल मेढद हैक, इसमंधुरी एल के खांकी स्वाइल्ट। पंजाब राजिस्तान उस एरिया दे विचे पाई जाएगी आरेट ते डेजर्ट स्वायल तो नूँ पते ही लाग गया बंजर जमीन पंजाब वले एरिया साइड भी मिल दी है राजिस्तान वले साइड भी मिलती है माउंटेन स्वाइल तोन उत्थे मिलेगी जिते माउंटेन जेरिया हुंदे यानि कि फॉरेस्ट हुंदे जिमें हिम आचरपदेश उत्राखन ए सारा ठीके हान जी इस स्वाइल्स है कुछ चीजां तोनु एना दे बारे पता हुनिया चाहिए दिया सी गया ए मैं तोनु दास जड़ा इंपोर्टेंट चाप्टर आंदा है उना आण ए क्रॉप्स वाला चाप्टर क्योंकि कई बारे जड़ी है तोनु पारत्दे क्रॉप्स दे बारे भी पुछ रिता जांदा है तामे टेबल फॉर्मेट दे विश स्वाण दास देनिया कि केडे केडे स्टेट्स हैं जित्थे wheat, rice ये सब उगाया जान्द है, जो तो अपक कणक दी गल कार दिया, उत्तरप्रदेश, पंजाब, मध्यप्रदेश, टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट सा जान्द है, राइस दी गल किती जान्द है, वेस्ट पेंग ओलन्ड, उत्तरप्रदेश, टॉप प्रोड्य प्रोड्यूसिंग स्टेट है, ग्राम दे बारे गल किती जान्द है, जड़े बारिश वले एरिया है, मेजली उत्तर पाये जाएगा, वीट नौर्थ वली साइड भी पाये जान्द है, पंजाब एक एदादा स्टेट है, जिते सब तो हाई यल्टिंग है, मतलब थोड़े ज़े एरिया दे विछ जादा वीट प्रोड़क्शन किती जान्द है, ठीक है, बाजरा उस जगा पाया जान्द है, जिस जगा जादा बारिश नहीं हों दी, जिवे कि महाराष्टा, गुजरात ते राजिस्तान, इवली बारले भी, तेक टॉप रेड्यूसिंग, उस तो जग की जान्द है, जो जिदे विछ प्रोफिड मार्जिन जादा हुँदा है, पैसा जाधा कमाया जा सब्सक्ağı तो उन्हों अपा कैश क्रॉप्स केरा जान्द है, और जिडिए खान बस्ते हों थन्हों अपा फूड क्रॉप्स कहने है, जिमें के फी, वीट, राईस ए गन्ना जड़ा है उत्तरपदेश और महाराष्ट्रा दिवी तानू जादा देखा नू मिलता है ओइल सीट से विच भी बहुत जादा कोशिन आंदे है जीवे केरला वान आफ दा फेमेस स्टेट है कोकोनट वास्ते कोकोनट सब तो जादा उत्थे मिलता है एवन ली ताम दा लडवी ठीक है इससरे के नल तानू ग्राउन नट ही आद डखना है गुजराथ आंधर पदेश आंदर ताम मेलाडू बाकि और एने इंपोर्टन नहीं है गुजराथ आदर देश याद डखना बहुत है, कोक ग्राउंट गुजरात अंधर पदेश अंधर तामिलाडू, कोकनट किड़ा हो गया, केरला अंधर तामिलाडू, उस्तो बाद आंधर है बिच्छा, फाइबर, फाइबर दा मतलब किये, जिवे कॉटन, जूट बगेरा हो गई, तक कॉटन किते मिल दिये, महरा सब्सक्राइब, बिल्कुल, मै थे तो अनुओ, ऑपवा पॉइंट अफ्यू देनाल भी करवाता, स्वाइल आथे, क्रॉप्स भी करवाते, कैश क्रॉप्स भी करवाते, फूड क्रॉप्स भी करवाते, अपा इंपोर्टन डाम्स भी काले है, फुन, एक चाप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है जिसनों अपा रिवर्स सिस्टम कहने है तो मैं रिवर्स सिस्टम भी तो आनों रिवाइस करवा देननी है ठीक है फिर दाट सौल फॉर्ट टूडे लेक्चर क्योंकि एक कंटा लगातार बोलना एक मिनट वदा भी ब्रेक नहीं लिटता है इस तू डिफ बिवर्स सिस्टम शॉरों नशनल सिस्टम भी बभाद हंगी वेट करो सब तो पहला मैं रिवर्स शॉस्टम कर्वाद माँ अओके लिफ Hol यौे примерно 66 पार्न शॉरों में एक माउट रिवर्स सिस्टम थी आपके करन वालें करीह शॉर्स साठ करीहेर है शुलल लेड इसबिया कि अपनी जान जड़ी है लगा सका बहुत कुछ कवर हो गया एक्जाक्टी थैंक्यू अमन्दीप तुस्य सारे भी मेरे पसंद दे इस्टूडेंट्स हो आई नो कि जिनने भी जो भी मिनों फॉलो अप कर दे अना उना दे दिल दे विछ मेरे लिए रिस्पेक्ट ता बहुत होएगी अना बिकॉस अफ माइ कंटेंट्स चाहे कट लोग फॉलो करें चाहे जाधा लोग फॉलो करें केंदे ना कि अपनी अपना कम सही रखो चाहे तो अनू इक जाना फॉलो करें चाहे दो जाना पर जो भी फॉलो अप कर दे अनू कंटेंट दा पता होंदा है कि आई मैं जड़ा है दिल तो ही पढ़ानिया पानी पीलें दी हर्विंदर हज मेरे कुल पानी नहीं पया है ठीक है चलो आल स्टार्ट करते हां कोई गाल ने हुन इना नू अपा कहने है हिमाल्यन रिवर्स ठीक है एना नू की कहने है हिमाल्यन रिवर्स सिस्टम उसी तरीक के देनाल जड़ी एदर वाली रिवर्स होंदिया ने साउथ इंडिया दिया एना नू अपा की कहने है पैनिन्सूलर रिवर्स पैनिन्सूलर रिवर्स सिस्टम ठीक है, हीमालन रिवर्स जड़े हुन दे है, दो-तिन रिवर्स है देवी चांदिया ने, इक आंदिया ने इंदस रिवर्स सिस्टम, ठीक है, इक आंदा है गंगा रिवर्स सिस्टम, और इक आंदा है ब्रहम पुत्रा रिवर्स सिस्टम, ब्रहम पुत्रा रिवर्स सिस्टम और जदो अपप certao syrup प्रीवर्ज दिगाल कार से लेगा नहीं अस निया किरेतड केला हैं ना नू अपप कमाई आपया केला हैem कि नर्मदा तप्ती ते माही बाकी सारी इस्ट फ्लोइंग रीवर है यह तानों याद दखनी है कि वेस्ट फ्लोइंग केडिया ने देखो एक बार येस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थीक है जी एनना क्लियर हो गया सारे नूं इस इट क्लियर नाओ चली अग्ये हाँ आगे कांटिन्यू करिए आजाओ उस्तो बात आपने कोल देखो जड़ा रीवर सिस्टम है आपा सब तो बहला इंदस रीवर दी बारे गल करने वाले यां बचा थोड़ा ज़र जल्दी करना पहेगा क्योंकि अगली ग्लासिज अपनी स्टार्ट होने आने आपा वो क्लासिज नों खराब नहीं करना है तो बात देखोने आपने स्पीड लो करके यूट्यूब दी एक बारे रिकॉर्डिट बॉच कर लिए ता इंदस रीवर नों अपा सिंधू दे नाम तो जान देया वेस्टन मोस्ट फ्लोइंग रीवर है यह उरीजनेट करती है बोखार्चू यह याद रखने है उरीजनेशन बोखार्चू तिबितन नियर मांसर ओवर लेख ठीक है और इसनु कई बारी अपा सिंगी खंबन दे नाम तो भी जान देया यह इसनु कई बारी अपा लॉइन्स माउथ दे नाम तो भी जानते है पारत देविच रड़ी इंदस रीवर है इस असकर रेंज तो जिड़ा है केलो होके एंटर कारती है ठीक है उस तो बाद जिड़ी इंपॉर्टेंट रिब्यूटरी है इंदस रीवर दी हो केडी केडी है अगर मैप भी देखोंगे तामी तो पता लग जाएगा जिवें की ब्यास सतलुच चेनाप रावी ठीक है जेलम और उस तो बाद इदे विच किड़ी इंदस रीवर दी केडी इंदस रीवर दी ट्रिब्यूटरी है जो सब तो वड़ी ट्रिब्यूटरी है longest tributary of इंदस रीवर सिस्टम तापा अंसर देने हाँ सतलूच अगर यह पुछा जानता है largest tributary केड़ी है मतलब सबतो जादा पानी केड़ा contribute कर दी है इंदस रीवर ते तापान सर देना है चिनाब इसी तरीके नाल इंदस वाटर ट्रीटी भी होई सी जो कदो होई सी 1960 देविच केड़ी दो कंट्रीज देविच होई सी इंडिया ते पाकिस्तान देविच और इस देविच एक के आगया सीगा कि जड़ा इंडिया है पारत है उस सिरफ 20 पसंट पानी इंडिया दा वरतेगा बाकी 80% पानी जड़ा है, पाकिस्तान इस्तमाल करेगा उस्तों बार एथे एक बारी जड़ा है, जल्दी दिनाल फटाफट सारया दा ओरीजनेशन देख लो, इंदस रीवर हाँ जी नेर मांसरोवा लेक, एथे प्लीज लेंथ ना देखना क्योंकि लेंथ देविच कुछ मिस्टेक्स हो सक दियाने, मैं PDF नूँ चेक नहीं किता है बस सिम पर एथे देखो, इंदस रीवर मांसरोवा लेक, जेलम वेरिनाग, चिनाब बाराल अच्छाला पास हिमाचर पदेश रावी रीवर नेर रोहतांग पास, अगेन हिमाचर पदेश, एजसकर रेंजी स्वाल कान देख, ब्यास नेर रोहतांग पास, सतलूच मांसरोवा लेक, यानि कि सतलूच दे इंदस रीवर दा उरिजिनेशन सेम जगा होंदा है बढ़ सतलूच रीवर दा जड़ा उरिजिनेशन है, और रकसक लेक देखोल हूँदा, रकसक लेक जड़ा की मांसरोवा लेक देखोल ही है इंदस रीवर अरेबियन सीदे विच ढाके ड्रेन कार दी है, जेलम रीवर चनाब नू मिल दी है, चनाब जड़ी है इंदस ढाके मिलेगी, रावी भी चनाब नू मिलेगी, ब्यास भी सतलूश नू, अच्छा, इक खोर कोशन तो आनू याद दखना है, केडी रीवर है, इं इंडिया दे विच्छी फ्लो करेगी, बाहर नहीं करेगी, ओ है ब्यास, ठीके, यह उरीजनेशन जड़े है, काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक्जाम दे विचे पुछे जान देने, उस्तो बाद अपने को लांदा है बचा, गंगा रीवर सिस्टम, गंगा रीवर सिस्टम सारी समझा देनिया, जो जो चीज़ा जड़िया ने, तुसी गंगा रीवर सिस्टम दे बारे याद रखनी आने, ठीके, देखो, गंगा दा उरीजनेशन जड़ा है, गंगोतरी ग्लेशर तो हुनदा है, इस तरीके दिन आले फ्लो कार दी है, ति बांगला देश जदो ये एंटर कार दी है, ता इसनों अपा की कहने है, पदमा, प्लीज रिमेंबर दाट, कि गंगा रीवर जड़ी है, जदो बांगला देश ते विच एंटर कार दे होए, ये ब्रंपुतरा रीवर नों मिल दी है, फिर उस तो बाद ये जाके डेल्टा बनान दी है, और दे ड्रेन हो जानती है, ते गंगा ते ब्रंपुतरा दा जड़ा डेल्टा है, वर्ल दा लार्जस डेल्टा जड़ा है, बनता है, उन्ही से तरिके नाल गंगा जड़ी रीवर है, गंगोतरी ग्लेशर तो ये दा उरीजनेशन होएगा, गंगोतरी ग्लेशर किते है, उत्र खंडवली साइड गंगा रीव बागी रती रीवर उस वक्त कैंदे जो तो यह उरिजिनेशन होंदा है दे परियाग दे कोल अलक नंदा रीवर ना ले जोईन कर दिये फिर उस बाद यू गंगा के लाया जानदा है गंगा जड़ी नदी है सब तो वड़ी नदी आजानदे 25 25-25 किलोमेटर यदी टोटल लेंठ है गिये और यदी बहुत सारी टिब्यूटरीज है जिवे अथे देखोंगे गोमती, कगर, गंदक, कोसी कोसी नो अपना सौरो अफ बिहार दे नाम तो भी जान देया कोसी रीवर दा उरिजिनेशन नेपाल हिमालया जे कोल हुनदा है ज इसनो अपना की कहने है सौरो ओफ वेस्ट बिंगॉल क्योंकि यहां जान दा है क्योंकि उत्थे दुख दा कारण क्योंकि उत्थे बहुत जादा जड़ी बाढ़ है यह लेक्यां दिये डिस्ट्रक्शन इसी तरीके दिनाल अगर तुसी देखोंगे सोन रीवर जिस दा उर दिटिर्ब्योट्टी आ जान दि है घंगार इवर ते फरक्काबारज भी बनया होया है कोशन एकजाम जाहें देखोंगे एक बार इस डिर क्लिरे गजां पॉल्ट पॉइंट और जादा इमपॉर्टेंड है के ही बहुत इमपॉर्टेंट है के यह ठीक है जी ओके उस जल्दी दिनाल तुसी प्लीज जड़ी लेंथ है वो नहीं नोटेस करनी है तुसी सिरफ नोटेस करना है कि ओधे सोर्सिस केड़े केड़े है क्योंकि हर रीवर दे जड़े सोर्सिस हों देने वो इंपोर्टेंट हो जान देने एक्जाम पॉइंट अव्यू दिनाल ते गंग बंदक रीवर अगेन नपाल हिमालयास कोसी रीवर जड़ा है ये भी नेपाल हिमालयास रीवर को ही ओरिजनेट कर दी है ये ही सारी चीज़ा जड़ियाने मैं तो नूँ पिछे मैप से विचवी दस्याने तो ये चाट भी अपना जड़ा है मैप देनाल ही खतम हो गया ठीक ह जी उस्तो बाद आन दी है अपने को ब्रहंपूतरा रीवर खतम करना थोड़े डिफिकल्ट है बट आ जाओ क्योंकि कुछ जड़ी पैनिंसुलर रीवर जै ओ जान लो ओ एक्जाम पॉइंट अव्यू दिनाल इंपॉर्टेंट है पस ओ ही करवाऊंगी उस्तो बाद आन द वः को बोडि गांगा किसन हो दाहों गोदावरी है उस्तो बाद एभी यादखना जिमें पेन गंगा, वार्धा, इंद्रावती, सबरी, मंजीरा, एदी important tributaries आ जान दिया है इंद्रावती किस दी tributary है? गोदावरी दी, एक्जाम चो कोशन आन दा है वला देन अपने कोल बचा आन दी है क्रिश्णा रीवर, क्रिश्णा रीवर दा ओरिजनेशन केते होंदा है? महा बरेश्वर इन वेस्टन घाट्स ठीके? महा बरेश्वर इन वेस्टन घाट्स और कावेरी रीवर दा ब्रह्मा गीरी रेंजिस दे कोल होंदा है ये भी वेस्टन ऑफाट्सवली साइड होंदा है ठीक है कृष्णा रीवर दी इंपॉर्टेंट व्यूट्री केडिए भीमा तुंगाभद्रा मलप्रभा ट कोई ना तुंगाभद्रा डाम भी कृष्णा रीवर तर बन्या होया है उस्तो बाद क्या वेरी रीवर्णु आपका कहने इंपॉर ब्यूट्रीज है, फटाफटे नो रिवाइस करो, वेरी गुट, फटाफट रिवाइस करो, ठीक है जी, आजो, उस्तो बाद आन दिए बचा, माही विंध्यन रेंजिस दे को लोरिजिनेशन कार दिए, तब ती सत्पूरा रेंजिस, सत्पूरा रेंजिस किते आयें दिए, म जान दिए, माही, बिंध्यन रेंजिस वाली साइड, और सबरमती अगे नरावली, ये सारी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स आ जान दिए ने, ठीक है, और हत्थमती, सीरी, वक्कल, सबरमती दी, इंपॉर्टन रिव्यूट्री है, हीरन, तवा, शक्कर नर्मदी दी है, पू ठीक है, ओके बचा, बाकि अपड़ डैम्स अलड़ी कर चुके हैं, जिनने भी डैम्स तानु करवाने सी, ए सारे डैम्स में अलड़ी तानु करवा चुकी हैं, उकई प्रोजेक्ट अप्ती रिवर्त हैं, माही प्रोजेक्ट में ए सारे अपड़ी कर चुके हैं, that's it for today, ब पुल्चुक माफ एक कंटेद विच नहीं हो सकता है तो अनु पता है कि अलड़ी 26 जन्वरी है तो 26 जन्वरी दिन असी तो अनु आफर क्यों ना देए तेसली पंजाब दे महापैक दियो ते डबल वालेडिटी आफर चाल रहे है अगर तुसी प्लाणिंग कार रहे हूं तेयारी करन दी पंजाब गवर्मेंट जोब जी ते मेरे ना अल्चोग्रिफी, इन्वार्मेंट, साइन्स, टेक ये सारे सब्जेक्स GKGS मास्टर करना चाने हो तो तो तुसी मेरी क्लासेज चे इन्रोल कर सकते हो किद्धा इन्रोल करोंगे पंजाब दा महापैक लेके, अर्लियर एदी प्राइस जड़ी है 3200 रुपया हों दिये, दो साल दिल तो 4000 तो भी जादा हों दिये ठीक है, फुल कॉंसेप्स क्लियर, इन दा नेक्स अपकमिंग वीडियो मैं कोई हो सब्जेक्स प्लान करांगी जिदेविच अपा ही सारी रिवीजन जड़ी है करांगे, ता तक लिए स्टेए ट्यून की प्लानिंग, गॉड ब्लेस्यों, आव अग्री